उधर block pramukh chunav को लेकर तैयारियां तेज हो गई हैं। प्रशासन के साथ राजनीतिक पार्टियों की भी तैयारी तेज हो गई। आज पार्टियां घोषित करेंगी उम्मीदवारों के नाम। block pramukh chunav के लिए आज से पर्चे मिलने शुरू हो जाएंगे। आठ सौ छब्बीस block pramukh के पदों पर चुनाव होने हैं। तो सभी सियासी पार्टियों ने कमर कस ली है। प्रशासन के साथ राजनीतिक पार्टियों की भी जो तैयारी है वो तेज हो गई है। block pramukh का चुनाव होना है। आज पार्टियां अपने उम्मीदवारों का नाम घोषित करेंगी। block pramukh chunav के लिए आज से पर्चे मिलने शुरू हो जाएंगे। नामांकन की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। कुल मिलाकर आठ सौ छब्बीस block pramukh के पदों पर उत्तर प्रदेश के अंदर चुनाव होने हैं। block pramukh chunav को लेकर तैयारियां तेज हो गई हैं। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। जिला पंचायत अध्यक्ष पद का चुनाव संपन्न होने के बाद अब block pramukh के चुनाव को लेकर सियासत तेज हो गई है। आठ जुलाई को नामांकन है, जबकि दस जुलाई को मतदान और मतगणना होगी। ये पांच अलग अलग जगहों से block pramukh chunav से जुड़ी तस्वीरें हैं जो आप देख रहे हैं। पहली तस्वीर आजमगढ़ की, बाईस block pramukh पद पर चुनाव के प्रशासन की ओर से तैयारियां की जा रही हैं। दूसरी तस्वीर गाजीपुर की, सोलह block pramukh पदों के लिए निष्पक्ष और शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव हो, इसके लिए प्रशासन अराजक तत्वों पर नजर रख रहा है। तीसरी तस्वीर चंदौली की, यहां block pramukh के नौ पदों के लिए सैयद राजा से भाजपा विधायक सुनील सिंह ने दावा किया है कि पार्टी सभी पर जीत हासिल करेगी। चौथी तस्वीर वाराणसी की, जहां पर ब्लॉक block pramukh chunav से पहले ही कांग्रेस की गुटबाजी सड़क पर आ गई। जिला कांग्रेस के कई पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने इस्तीफा दे दिया। पांचवी तस्वीर गाजियाबाद की, चार block pramukh की सीटों को लेकर सभी पार्टियां जोर आजमाइश कर रही हैं। आज block pramukh उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की जाएगी। और उसी से जुड़ी एक बड़ी खबर लखनऊ से आ रही है। बीजेपी कर सकती है एम एल सी उम्मीदवारों के नाम का ऐलान। कल देर रात सी एम आवास पर प्रदेश की कोर कमेटी की बैठक हुई है। दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव को देखते हुए नामों का ऐलान किया जाएगा। जातीय और क्षेत्रीय समीकरण के हिसाब से फैसला लिया जाएगा। जितिन प्रसाद और निषाद पार्टी से एक नाम हो सकता है शामिल। दोनों में से किसी एक के नाम का ऐलान हो सकता है। जातीय और क्षेत्रीय समीकरण के हिसाब से फैसला लिया जाएगा। और अब सीधे रुख करेंगे, हमारे संवाददाता शैलेश अरोड़ा हमारे साथ जुड़ गए हैं। शैलेश, block pramukh के लिए अब चुनाव होना है, किस तरह की तैयारियां पॉलिटिकल पार्टीज के भीतर चल रही हैं?
आस्था देखिए, आज अगर बात करें तो सभी दल जो है वो अपने प्रत्याशियों के नाम की घोषणा कर देंगे। अगर सूत्रों की माने तो भाजपा ने जिलों को जो उनके प्रत्याशी है उनकी सूची कल ही भेज दी थी, क्योंकि कल देर रात तक मंथन चला है। पहले दिन भर प्रदेश अध्यक्ष जो है वो पार्टी और जो प्रदेश के प्रभारी राधा मोहन सिंह, संगठन महामंत्री, ये सब लोग मंथन करते रहे और उसके बाद वो जो लिस्ट बनी, मुख्यमंत्री आवास पर एक कोर कमेटी की बैठक हुई, वहां पर भी उसको लेकर चर्चा हुई। फाइनली वो लिस्ट जो है सूत्रों की माने तो जिलों को दे दी गई है और आज नामों की वो सार्वजनिक कर दिया जाएगा, नामों की घोषणा कर दी जाएगी। बाकी दल भी आज अपने नामों की घोषणा कर देंगे। आठ सौ छब्बीस देखिए पद है, लेकिन जो चुनाव होना है वो आठ सौ पच्चीस पदों पर होगा। एक जगह अभी चुनाव नहीं कराया जाएगा।
इसके साथ अगर बात करें तो निर्वाचन आयोग भी पूरी तरह से तैयारी में जुटा है और निर्वाचन आयोग जो है वो चुनाव में किसी तरह की समस्या ना हो, निष्पक्ष चुनाव हो और शांतिपूर्ण चुनाव हो, इसके लिए जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उनको प्रेक्षक बनाया गया है। नौ जुलाई को ये प्रेक्षक जो हैं वो जो वहाँ का उन्हें प्रभार मिला है वहाँ रवाना हो जाएंगे। तो सभी की निगाहें जो है वो अब टिकी हुई हैं कि प्रत्याशी कौन होगा। खास तौर से अगर बात की जाए तो भाजपा के जो लोग हैं, जो भाजपा से जुड़े हैं और प्रत्याशी के लिए कयास लगाए बैठे, उनकी निगाह सबसे ज्यादा है, क्योंकि पंचायत चुनाव के अगर हम पूरे इतिहास को देखते हैं तो आमतौर पर जो सत्ताधारी दल होता है वही सबसे अच्छा प्रदर्शन करता है, उसी की पताका लहराती है, वही किला फतेह करता है। तो निश्चित रूप से इस बार एक वजह और भी है, देखिए, क्योंकि आगे विधानसभा चुनाव भी है, ऐसे में पार्टी ने अपनी रणनीति में भी एक बदलाव किया। ये तय हुआ सूत्रों की माने कि जो विधायक है, पार्टी के सांसद हैं, मंत्री हैं, उनका अगर कोई परिवारीजन भी चुनाव लड़ता है तो उनको भी प्रत्याशी बनाया जाएगा। कहीं ना कहीं से दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव से भी जोड़कर देखा जा रहा है कि किसी के मन में कोई नाराजगी ना रहे। तो सभी को साधना, समीकरण को देखना और हर चीज को देखते हुए जो प्रत्याशी तय होंगे। हालांकि ये माना जा रहा है कि पार्टी जो है वो जो विवाद वाली जगह है वहां पर शायद अपने कुछ कुछ जगह पर प्रत्याशी ना उतारे, लेकिन अब सभी की निगाहें इस सूची पर टिकी है कि कब वो सार्वजनिक होगी, कौन से नाम उसमें शामिल होंगे, किसको टिकट मिलेगा, किसका पत्ता कटेगा। तैयारी में सभी लोग लगे हुए हैं।
जी
इसके साथ ही निर्वाचन आयोग भी तैयारी में है। कल से इसके लिए देखिए नामांकन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। जिले स्तर पर अगर बात करें लखनऊ में तो इसे लेकर।
बिल्कुल, और निर्वाचन आयोग भी तैयारियां कर रहा है, तमाम सियासी दल भी तैयारियां कर रहे हैं, जल्द ही उम्मीदवारों की सूची आने की भी उम्मीद है। शैलेश, आप हमारे साथ बने रहेंगे।